आराध्या बच्चन ने सुन्दर दिखने के लिए क्या प्लास्टिक सरजरी कराई है? ये सवाल यूही नहीं उठा, इसके पीछे एक बड़ी वज़ा सामने आई है अश्वरे राय बच्चन की बेटी आराध्या का गजब का ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है अमबानी के बेटे के प्री वेडिंग में नज़राई आराध्या का नया लुक देखकर लोगों के होश और गए 12 साल के आराध्या मैच्योर दिखने लगी है पिंक लहंगा चुन्नी में नज़राई आराध्या से लोगों की नजरे नहीं हट रही थी खुले वालों में अराध्या ने मिनिमल मेकप किया था वो इस नयल लुक में बहुत प्यारी लग नहीं थी अचानक से इतनी जल्दी अराध्या का बदला हुआ लुक देखकर लोग शौक रह गए है कुछ वक्त पहले तक अराध्या का लुक कुछ ऐसा था अराध्या का हेरेस्टाइल हमेशा सही बेबी कट रहा है उनमें काफी बचपना जलगता था लेकिन अमबानी की प्री वैडिंग में अराध्या काफी मैच्यो लगी उनने देखकर बिलकुल नहीं लगा कि वो सिर्फ बारा साल की है अराध्या की इस खुबसूरती को देखकर जहां लोग उनकी तारीफ करते नहीं ठक रहे तो कईयों ने इस पर सवाल भी खड़े कर दिये है लोगों ने अराध्या को प्लास्टिक सर्जरी की दुकान बताया है नेटिजन्स का कहना है कि उन्होंने नोज और लिब जॉब करवाया है यहीं नहीं कुछनी ये भी दावा किया है कि आराध्या ने अपने चहरे पर सकिन वाइटनिंग क्रीटमेंट किया है आराध्या की तुलना उनके पहले लुक से करें तो उनकी स्किन काफी दबी हुई थी इतना ही नहीं वो हर बार अपनी मा के साथ एक ही हैरस्टाइल में स्पोर्ट होती थी बॉलिबूट के जादातर फंक्शन में आराध्या एक ही लुक में नजराती थी ये पहला मौका है जब आराध्या किसी इवेंट में बदले हुए लुक के साथ पहुची थी लोगों ने आराध्या की तुलना रीवा अरोडा से भी की है जो छोटी सी उम्र में अपना लिफ फिलर करवा चुकी है फिलहाल आराध्या को लेकर लोगों की अलग अलग राय है लेकिन इतना जरूर है कि आराध्या ने अपने इस नय लुक से लोगों का ध्यान अपनी तरफ जरूर खिच लिया है बिरो रिपोर्ट बॉलीबुट पे चर्चा